कि नमस्कार साथ यो एक वार्ट फिर से स्वागत आप सभी का लोगाइक लासेश के बीए प्लेटफार्म पर बीए सेकेंड डियर में एक्चुल में बीए सेक फरस्ट सेकेंड और थर्ड यर तीनों में ही अलग-अलग युनिवर्सिटियों में तीनों यह में यह सब्जेक् करेंगे राज्यराम मोहन राएक के राजिनितिक संभन के विचारों पर चर्षा करेंगे शिक्षा और भर संबंदी विचारों पर बात करेंगे क्लिए रहे ना तो 3 सेशन में हम राजय राम मोहन राए के सेशनों को कंप्लेट करने वाले हैं आयों दोस्तों शुरू करते अपना सेशन आज का कि संपूर्ण राजनित्ति संबंधी विचार तो राजय राम मोहन राए के बेसिकली चलिए अंदरी समझेंगे इसको आप यहां कन्प्यूस हो जाएंगे आप लोग कि सेकिंड यूनिट का फर्स टोबिक राजारा मोहन राए और चार विशेश राजनितिक्यों के बारे में हम इस यूनिट पर पढ़ने वाले स्वाम विवे का नन्द लोकमाने तिलक और अर्विन घोश के लि लीजिएगा जिससे कि आपका पूरा एक दर्शन बन जाए कि आपको इसके अंदर मतलब आचके टोपिक में करना क्या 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 पढ़ने को मिलेगा किस आंसर का जवाब चाहिए चुकि जो कोशन है दोस्तों यह मैंने आप लोग को दिया है कि मोडल पेपर जब मैं आपक कमेंट भी करते हैं कि सर इसका आंसर या पिर आप सर्च नहीं कर पाते हैं तो इससे संबंदी थी आज का टोपिक होने जा रहा है हमारा के लिए चलिए चर्चा करेंगे डायरेक्टली राजराम मोहन राय के राजनिती संबंदी विचारों पर तो प्रतेक सेशन की तरह जि क्योंकि जब भी अश्राइटिंग करते हैं तो अपको डायरेक्ली डायरेक्ली दोस्तों आपको उन विचारों पर नहीं आना है बलकि जब भी आपका आंसर अप स्टार्ट करतें तो इत्साम में तो एक रोप में उनसे संबंदी तठ्यों को देना आवश्यक होता है अगर जरा मोहनराय का कारी छेत्र की दोस्तों हम बात करें कारी छेत्र की मतलब कि उन्हों ने अपने जीवनकाल में जिस छेत्र में कारी किया है वह छेत्र तो बेसिकली उनका धर्म और समाज रहा है उन्हों ने अपने पूरे जीवनकाल में धर्म धर्म सुधार और समाज सुधार के संबंदित ही कारे अधिकतम किये हैं लेकिन अधिकतर होता क्या है दोस्तों कि जब आप जनता को धार्मिक रूणियों से मुक्त करा देते हैं सामाजिक नव जागरन ला देते हैं सामाजिक रूप से उनको जागरत कर देते हैं तो जब जनता जागरत हो जाती है तो उसमें संभवता संभवता राजनीति में भी उनकी जागरती बढ़ जाती है ऐसे लोगों की जो धर्मकी रोडियों से मुक्त हो चुके हैं और समाजिक इस तर पर वो भिक्सित हो चुके है तो एसे से राजनीती में अपने आपर अरता स्वता ही जो है उसमें पर उची लेने लगती हैं इसलिए यहां का जाता है कि राजा राम मोहन राय का कारेच्छेत्र तो विशेस रूप से अगर देखा जाये तो धर्मिक और सामाजिक रहा था लेकिन इनों ने धर्म और सामाजिक जीवन में इनमें जागरती लाकर के इनों ने राजनितिक संदर में भी इनों ने जागरती को उत्पन्य किया जनता को जागरत किया और इसी राजनितिक जागरती के कारण ही समाज और धर्म में सुधार के माध्यम से जो राजनितिक जागरण आया उसी जागरण के कारण ही इन्हें नवीन भारत के संदेज वाहक के नाम से जाना जाता है Prophet of New India के नाम से जाना जाता है राजा राम मोहन राई से पहले कि अगर हम बात करें तो उससे पहले नागरिकों में अधिकारों जेसी कोई भावना ही नहीं थी उन्हें अपने अधिकारों का ही परिशे नहीं था कि उनके कुछ अधिकार एक राष्ट के नागरिक होने के नाते उनके कुछ अधिकार भी होते हैं राजा राम मोहन राई ने ही जनता को जागरित किया और ये बताया कि जनता चुकि देश के नागरिक हैं देश के नागरिक होने के नाते उनके कुछ बिशेस अधिकार भी बनते हैं ये हला कि राय सहाब ने डारेटली नहीं बताया बलकि उनके सामने कुछ ऐसे तत्य आए या कहें कि ऐसे कुछ उधारन आए जिनसे वो प्रभावित हुए जै लोग- तंत्र शासण व्यवस्ता कीस्तापने की थी तो इस प्रकार से इस प्रकार से जनता के अधिकारों से पहले अफ़गट हुए सामाजिक इस्तर पर धार्मिक इस्तर पर और साथि साथ में राजनितिक इस्तर पर भी उन्होंने जनता को जगाया और उन्हें बताया कि उनके कुछ विशेश अधिकार भी होते हैं जिने वो अक्से मांग सकते हैं और इन सभी कत्नों के साथ ही उन्होंने राजनीती के सभी लगबख सभी पहलूओं को उन्होंने टच किया इस पर से किया और सभी पहलूओं में जो ब्याप्त कमजोरिया थी जो भी उनमें कमिया थी उन कमियों को उजागर किया और उजागर करने के साथ ही साथ में उन्हों समझ्याओं के जो है उपाएं भी बता हैं इसा नहीं है कि सिर्फ उन्होंने समझ्याओं बताईए बल्कि समझ्याओं के साथ इसाथ उन्होंने उपाएं भी बता हैं तो इस प्रकार से दोस्तों आपका एक ब्याक्या अर्थात की एक सिंपल सा पूरे टोपिक से संबंदित या कहेंगे उनके विचारों से संबंदित एक आपका तत्य कंप्रीट यहां से हो जाता है कि लिए रहे तो उम्मीद करता हूं विभारी रूप से सुनने के बाद में आप को ठोड़ने में बिल्कुल भी प्रोल्लम नहीं आएगी आसानी से समझ आएगा कि लिए ना चलिए अब आगे बढ़तें दोस्तों अब हम डायरेटली मूग करेंगे राजरा मोहनराई के राजनीती संबंदी विचारों पर चुकि यहां पर एक मिस्प्रिंट हुआ है तो इस पर आप लोग ध्यानना दे इस पर ध्यानना दे सामाजिक ना होकर के राजनीत मोहनराई के राजनीती संबंदी विचारों करेंगे सबसे पहले उसके बात करेंगे किससे असन ब्यवस्ता का समर्थन किया है और किसस असन ब्यवस्ता का विरोध किया है अर्थात लिरंकु शासन वेवस्ता का हमेशा इन्होंने बिरोध किया है इसके बाद में किस प्रकार की सोतनता का अर्थात प्रेस और अभिवेक्ति की सोतनता का ये हमेशा समर्तक रहे हैं इसके साथ ही विदी और नियाई वेवस्ता पर भी इनके कुछ विचार थे उनको भ पांच बिंदू को ही आप पर्याप्त ना समझें कि हमने यहां बोर्ड पे आपको पांच बिंदू बताएं इसका मतलब यह नहीं है कि राजरा मोहन राए के मात्र राजनिती संबंदी विचारों में पांच बिंदू ही थे इसा नहीं है इनके और भी कई सारे थे लेकिन अपने धर्म और समाज सम्बंदी विचारों के साथ ही यह कहते कि अनुछ अपने राजनिती में सुधार है तो उन्होंने कुछ उपाए भी बताय थे तो उस invented करें। पर उल्लेकित है और एक-एक बिंदू के माध्यम से हम इनको कम्प्लीट करने वाले हैं चलिए शुरू करते दोस्तों एक-एक बिंदू करके हम इसको कम्प्लीट करेंगे और सेशन हमारा कम्प्लीट यहीं हो जाएगा मैं सेशन को इस्टार्ट करो उससे पहले मैं आप का समय बहुत कीमती होता है यह ना मुझसे भी ज्यादा कीमति आप लोगों का समय होता है पढ़ने में लेकिन जरूरी है दोस्तों यह बताइए मुझे कि सबसे पहले तो कि कुछ कमेंट हमें शाती भी देती है कुछ कमेंट आती ज्यादा नहीं आती लेकिन मैं चाहता हू तो टोपिक से सम्मंदित होना चाहिए कुछ कमेंट अब भी आती है मेरे पास के सर्द आपके जो लेक्चर होते हैं बहुत लंबे चले जाते हैं इनको थोड़ा सा सोड करने का प्रियास करें मेरे प्यारे दोस्तों मैं आप लोगों से वही कहूंगा कि अगर इनको मैंने शोड करने का प्रियास किया तो फिर वो पढ़ाई के सांस समझोता हो जाएगा पढ़ाई के सांस समझोता हो जाएगा वो संभवता यूटूब पर आपको कहीं सारे ए अचिसा देखने को मिल जाएंगे जो दस ये पंदरası, मिनट के लेक्चर होंगे, मैं बिल्कुल यह नहीं बोलता कि वहां पर घ्राइन नहीं है, blephf अर एक जगा घ्रारत कर लेक्टर दे रहा है आपको पढ़ाने आया है तो वह संभबता कुछ ने कुछ पढ़ा करी ही जाएगा चाहे वह दो मिनिट के लिए पांच मिट या दस मिनिट के लिए मैं उसका बिल्कुल नहीं करता हूं लेकिन मेरा मानना यह है कि जब टोपिक की लेंथ हमें बताती है कि हमें कितने समय लेक्टर चलाना है तो आप लोग मुझे बताइएगा कमेंट करके क्या सेशन को पाके में सोट करना चाहिए यह ना 15-20 का सेशन करना चाहिए या पिर जो हमारी लेंथ चल रही है कोई सेशन 25 मिट का भी होता है कोई 40-50 मिट का भी हो जाता है कभी-कभी को चैंड करते हैं तो क्या पेड क्लासे में भी आपका कॉष्चन यह होता है कि आप कमेंट के यही में पर लोगों को तो थोड़ी अप लोग में अलगरती में सब समझता हूं चीजों को ज्यादा यहां पर फड़ाने बाले टीचरों को ज्यादा रिस्पेक्ट नि दी जा बाकी आप सब समझदार है यह बात फिर कभी करेंगे हलाकी बात तो करनी आप लोगों से बट ज्यादा टाइम नहीं लूँगा शुरू करते सेशन को मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा आप लोग की सेशन जिसे चल रहा है बेसे ही कंटिन्यू किया जाए या फिर सबसे फूलर पोइंट है हमारा ब्यक्ति की सोतनतता पर विचार राजाराम मोहनराई ने अपने चिंतन के दोरान सामाजिक और धार्मिक चिंतन के दोरान ही जब जनता को जागरत किया तो जनता जागरत होने से उनके अंदर अधिकारों की आखांग चाय प्रिकट होने जनता के दोरा जब मांग होने लगी तो उसी मांग को और प्रवल करने के लिए ब्रेटिस सरकार के समक्च उस मांग को सोतनता की मांग को और प्रवल करने के लिए एक सशक्त नेता की तरह जनता के आगे राय साहब खड़े हुए थे इसी दोर में उन्होंने अधिकारों सो न जिसूतनता की उन्होंने बात की जैसे कि जीवन के अधिकार की संपत्ती के अधिकार की बात की एदिकर की Bron la को सबी अधिकारों पर उन्हों को इसी याधार अन्होंने बिल्टिस सरकार के समक्च भी अपनी यहताद जनता की मांगों को रखा भी है और उसको लेकर के संभवता उन्होंने उसका परिणाम भी साबिट किया है परिणाम भी लाकर कि दिया है और के सकते हैं कि इनके चिंतन के बाद ही या कहें कि इनके प्रियासों के प्रियासों के बाद ही भारत में एक नव जागरन की धारा प् व्यक्तिके अधिकार और सोतनताओं को विशेश महद्व दिया है और इस महद्व किस आधार पर दिया उन्हें तो नेतिकता की अधार पर दिया है इसे कोशन आते हैं आपके एक्जाम में और आप पिर कर नहीं पाते हो छोड़के आ जाते हो क्योंकि इतनी घहराई से नहीं पड़ पाते हो राजा राम मोहन राए ने अधिकार व्यक्तिकी अधिकार और सोतनताओं को किस आधार पर मान्यता दीती तो नेतिक आधार पर मान्यता दीती याद रखिएगा नेतिक आधार पर मान्यता दीती ठीक है ना तो जीवन की अधिकार संपत्तिक अधिकार अभि लोकतंत्र को शुकार किया है लेकिन पूर्ण लोकतंत्र को नहीं याद रठी है यहाँ पर भी बिंदू है यहाँ पर भी आपसे कुम्ट्रेट प्रकार के जितने भी निरंग कुष शाण विवस्ता थी या दमनकारीender शासन विवस्ता थी उनके विरोधि थे वे अती शक्तिसालीं राज तंत्र अधिनायक यसदा विरोधि थे क्यों कि उन्हें इस वाद क 약 20 समझ आ चुकी ती कि जो शक्तिसाली राज तंत्र है या अधिनायक तंत्र है दमनकारिये निरंकुष शासन व्यवस्था जिस राज में भी है वो आम नागरिकों के लिए बड़ी ही घातक शाबित होती है आम नागरिकों को उनके अधिकारों से उन्हें बंचित कर देती है इस कारण से उनके विरोधी थे उसाति समफन पर होती है उसके मांद्यम से जनता को संपूर्ण अधिकार ती तो मिरंकुष शासन व्यवस्था का बिरोध करने के सांत के इन्हों ने लोग तांत्र को संवेधनिक सासन का पून समर्तन किया था तै आप पूर्ण लोगतंत्र के सिद्धान्त को शुकार नहीं करते थे किन्टू में सभी नागरिकों की जो विशेस सोतंत्ताय थी या विशेस अधिकार थे जो कानून थे उनका पूरी तरह वे समर्तन करते थे इसे स्टोरी पढ़ने का प्रियास करें रटने का कुछ भी जरूत नहीं है मैंने सभी पूइंटों को हाइलाइट किया हुआ है पूइंट जब आप लोग देखेंगे ना तो देखते ही आपको पूरी कहानी याद आने लगेगी मैंने बिशेस रूप से इनको जो किया हुआ है याद की ठीक है चलिए आगे बढ़ते दोस्तों नेक्ष्ट है प्रेस और अभिवक्ति की सुधनता का समर्तन तो राय सहाब ने राय सहाब ने प्रेस की सुधनता को विशेश महद्व दिया था क्योंकि प्रेस ही वो माध्यम है जिससे प्रतेक व्यक्ति अप विचारों की अभिवक्ति कर सकता है तो अभिवक्ति के रूप में प्रेस की सुधनता का विशेश समर्तन किया है राय सहाब ने लिए वे ब्रेस के दोयारा जनता को चाहते थे जनता को जगाना चाहते थे इसलिए नहीं प्रेश की सुतंता का समर्तन वो इसलिए नहीं करते थे कि वो जनता को शासन के बिरुद्ध भढ़काए नहीं बलकि वो जनता को सिक्षित करने के लिए ये जनता को जागरुक बनाने के लिए प्रेश की सुतंता का समर्तन करते थे राय साब स्वस्त और प्रबुद जन्मत निर्माण में प्रेस की भूमी का कुछ विकार करते थे अर्थाती ये कि राय साब ये अच्छे से जानते थे कि एक जन्मत का अगर एक सक्षम एक स्वस्त जन्मत का अगर हमें निर्माण करना है तो प्रेस की सुतंता का होना अतियावश्य के प्रेस की सुतंता के बिना एक स्वस्त जन्मत का निर्माड नहीं किया जा सकता और इस प्रकार वो प्रेस को शासित और शासक के बीच एक संपर्ग शूतर के रूप में शुईकार करते थे सासित और शासक, जनता और सासन, सरकार, जनता और सरकार के बीच में एक संपर्क का अगर कोई माध्यम है तो वो प्रेस है, यही अभिवेक्ती थी किसकी, तो दोस्तों राजराम महुंराई की, किलियरे, नेक्स्ट पॉइंट था आपका बिधी एवम न्याई बिवस्ता पर पुस्तक में उन्होंने कुछ अपने विधी संबंदी कुछ विचार लिके है, वो इस प्रकार है कि भारत के लिए, भारत के लिए कानून निर्मान का कार, ब्रेटिस संसद, जिसे उसमें सब परिशद समराट द्वारा किया जाना चाहिए, सब परिशद समराट, क्या थी तो वो परिशद के साथ समराट और परिशद दोनों मिलकर के भारत के लिए विशेष कानूनों का निर्मान करें, एक तो ये उनका इस पात को समर्तन देते थे वो, उनका मानना ये था, कि जो ब्रेटिस सरकार उस समय में थी उनके सामने, ब्रेटिस सरकार ही समाज का सुध सुधार करने के लिए धर्म का सुधार करने के लिए 37 में राजनितिक रूप से जनता को जागरत करने के लिए शच्छम बनाने के लिए औरम करें अगला तरह चानुरा कोन करेंगा सासन ब्रिटिस सरकार कुछ कानूनों का निर्माड करे इसके अलावा राज्य दुआरा निर्मित बिदी को बिवेक पूर और उपयोगी होना चाहिए ऐसा नहीं है कि कानून बनाए फाइलों में और फाइलों में ही वो कानून दफन हो गए उनको लागू न किये जाए ऐसा बलकि अगर आप जनता को ले करके जनता के लिए धर्म से संबंदी या समास से संबंदी कोई कानून का निर्माड करते हैं कोई बिदी बनाते हैं तो वो उपयोगी होना चाहिए वो कारगर होना चाहिए शुप्त नहीं होना चाहिए और ताथ फाइल में दफन होने वाली नहीं होना चाहीए जिस कारी के लिए निती निर्माण किया गया है कि उचेत रूप से करे ऑगा ने augुझ मिला करेः लक Mic próxim भारत में प्रचलित दिवानी और इसकानून इसकी भारत में भारत में जो भी कानून ब्यवस्ताय थी जैसे दीवानी ब्यवस्ताय और में दिवानी कानून और में है तो जो कानून है उनका सभिंतकरन होना चाहिए सभिंतकरन reductions अगर भरतमान भारत की बात करें तो बरतमान में echoes सभिंσι च्पारी दोनोस का सभिंतकर में क्योंं कि आफ फोसदारी कानून के लिए मतलब क्रिमिनल लोग के लिए IPC है IPC और सिविल लोके लिए CRPC है, माप कीजिगा CPPC है, तो इस प्रकार से अलग अलग व्यवस्ताइं की गई है, कानून बनाए गए है, पुस्तक है, सहिंता करण का मतलब होता है, कि एक इसी पुस्तक होना चाहिए, जिसमें संपूर्ण कानूनों का पूरा उल्लेक किया गया हो, और उस उल्लेक के द्वारा ही विविन्य व्यक्तियों को ये दोशियों को सजार का प्राब्धान होना चाहिए, न्याई व्यवस्ता का उन्ही सहिंता के माद्धम से ही न्याई व्यवस्ता जो है प्रदान की जानी चाहिए समाज को, इस जूरी व्यवस्ता में जो जाती व जाती ही बेदवाब गोले और कारे का तो वो जो जाती ही बेदवाब था उस बेदवाब को समाप्त करें और जूरी विवस्ता ऐसी के ऐसी भारत में बनी रेना चाहिए जूरी विवस्ता समाप्त नहीं होना चाहिए तो बिशेस रूप से बिधी के मामले में बिधी के गछिशमें अलेमित हैं दोस्तों यह उनकी पुस्तक में थे भारत की राजस वाली पुस्तक के पांचो बिंदु हों में प्रतेग बिंदु दर्टि बिंदु देखिये प्रतम बिंदु में क्या है कि बहुत के लिए कौन करूंद में बनाएगा परिशत के साथ में दूसरे बिंदू में ब्रेटे सरकार को भारत की जो धार्मिक कुरूतियां हैं धार्मिक बुराइयां हैं उनको समाप्त करने के लिए कानुन बनाना चाहिए तीसरी जो व्यवस्ता थी कि विधी बनाई जाए और वो विधी उपयोगी हो प्रभाव शाली हो ठीक है ना नेक्ष्ट में था कि जो दोनों कानुन व्यवस्ता हैं हमारी दिवानी और फोस्दारी इसका सहिंता करण होना चाहिए एक ब्यवस्ते पुस्तक होनी चाहिए दोनों कानुनों की अलग-अलग जिससे पृतेग व्यक्ति बढ़कर के जान सके कि कि अपराद के यह क्या कर सकता है जूरी वेवस्ता नेक्स्ट में है कि जूरी वेवस्ता का प्रापधान भी भारत में होना चाहिए जूरी वेवस्ता का लेकिन बरतमान में अर्थात की उनके समय में ततकाल समय में जो जूरी वेवस्ता में जो बुराइया थी अर्थात की जाती कि लिए इसके बाद में नेक्स्ट है दोस्तों यह मिस्प्रिंट है मिस्प्रिंट है पॉइंट नमर टेन यह पांच यह चोटी गलतियों पर ध्यान न दे आप इसे उपसे पढ़ाई पर ध्यान दें ज्यादा बेतर होगा शासन के प्रती बिटिस साथन के प्रती राय साहब का जुकाव अब यहां पर आपको पढ़ कर के थोड़ा सा एसा लगेगा कि यह क्या सुन रहे हैं कि राय साब इतने बिद्वान होने के बाद इतने महान ब्यक्ति होने के बाद भी ब्रेटिस सरकार को सपोर्ट करते थे जी हाँ ब्रेटिस सरकार को सपोर्ट करते थे लेकिन जब आप इनके बारे में कुछ तरह पढ़ेंगे तो किस बिंदू को लेकर कि किस उद्देश से य उरकी तलब जुखापता इनका तो आप उसके बारे में भली बाति रूपसे जान पाएंगे जब अब सतार से पढ़ेंगे विना फिस्तार दिये कुछ भी कहना उचित नहीं होगा इनके विचारों को ब्रेटिस सासन के बिशेष प्रसंसनिय थे ततकालीन समय में राजा राम मोहन राय ब्रेटिस सरकार के भारत में ब्रेटिस सरकार के बिशेष प्रसंसनिय थे वो उनका बिरोध नहीं करते थे वे ततकालीन ब्रेटिस सासन को मद्य युग अंदकार में डूबे हुए भारत के लिए ईश्वर का बरदान मानते थे क्या का मैंने बिर्टिस सरकार को मद्द युग का जो अंदकार था उस समय उस अंदकार में भारत डूबा हुआ था और उस अंदकार से निकाल कर भार लाने वाले कौन थे दोस्तों तो बिर्टिश थे बिर्टिस सरकार थी इसलिए रा क्यां मतलब कि भाएरत के संपूर्ड विकास के लिए यह सबी पक्चों के उत्थान के लिए चाहे वो समाच का उत्तान की बात हो चाहे वह धर्म के उत्तान की बात हो किसी भी पक्च के ढिखत्तां के लिए बिल्टिस सरकार साहयक सिद्र हो सकती है तो इस प्रकार में 20 के लक्च की लिए बीटिस सरकार को एक उत्तähltं के रूप में मानते थे उनका इस पस्ट मानना था कि अगर हम भारत को इस आव्यवस्ता से सूब्यवस्थित मारगी की और अगर ले जाना चाहें भारत का अगर एक उचित विकास करना चाहें तो ब्रेटिस सरकार से बहतर ओप्सन हमारे सामने कुछ नहीं हो सकता इसलिए ब्रे जिसे ही समाज का अपने आप देश पर अधिकार हो जाएगा ब्रेटिस सरकार अपने आप दुम दर्वा के भाग जाएगी लेकिन ब्रेटिस से लड़ने से पहले ब्रेटिस सरकार से लड़ने से पहले उसका बिरोद करने से पहले हमें उसका बिरोद करने के लायक बनना हो अर्थात जिस धार्मिक रोडियों में हम फसे हुए हैं, जिस समाज की अव्यवस्ताओं में हम उल्जे हुए हैं, उन अव्यवस्ताओं से हमें बाहर निकलना होगा, पहले हमें जागरत होना होगा, हमें अपने आपको इस प्रकार से सक्षम बनाना होगा, कि हम ब्रेटिस सर होता कि इस समय में ही बिरुटे सरकार का बिरोध करके बिरुटे सरकार को हटा दिया जाता थो फिरसे भारत के फिरसे पहले की तरह पापस से टूगरे हो जाते Peki तरुज से भारत चोटे-चूटे राज्यों में बढ़ चूका होता एक अleased भारत जैसा कि वर्तमान में है एसा भारत फिर कभी देखने को नहीं मिलता अगर उस समय राजरा मोहन राय ब्रिटिस सरकार का बिरोत करते और संभवता अगर उनसे आजादी भी प्राप्त कर लेते तो उस समय भारत में एसा कोई नेतद्व नहीं था जो संपूर्ण भारत को एक तो उन्होंने भहुत आगे का सोचने के बाद ही इस प्रकार से उन्होंने ब्रिटिस सरकार का समर्थन किया था कि यह पूरा डिसकर्शन दोस्तों आप लोगों को अच्छे से समझ आया होगा में आपको पुर्थम में स्टाइंग में ही बताया था कि समाजिक और आजनितिक विचारों पर सेपरेट सेशन लेने का उद्देश हमारा यह है कि एक्जाम में आपकी परिक्षा में भी आप तो राजराम मोहनराई के समाजिक और राजनितिक विचारों के अध्यन के बाद हम यह इस पस्टूप से कह सकते हैं कि वास्ता में पुनर जागरन के प्रवर्तक या अगरदूत के रूप में राजराम मोहनराई को जाना जाता था क्योंकि उनके समाजिक चेतर में और पहले किसी ने इसे प्रियास नहीं किये उन्होंने भारतिय समाज विवस्ता में संस्कृति के पतन के जो मूल कारण थे भारत के संस्कृति जो पतन की और उन्मुक्त हो रही थी जो पतन की और जा रही थी जो कारण थे संस्कृति के पतन के उन कारणों को ढूंडा और उन का उनकी म्रत्यू के बाद भी, उनके दिहाप्सान के बाद भी, अर्ध सताब्दी बाद भी उधारबाधी राष्ट अंदलनों के रूप में प्रिकट हुआ, अर्थाथ ये, कि राजराम मोहुन राए के बाद भी, उनके विचार लगबक पचास बरसों तक जागरत रहे। और पचास वर्सों बाद जो क्रांतियां हुई ती बाद में उदार राष्ट बादी जो आंदुलन हुए थे भारत में उन आंदुलनों में इनके ही सिध्धानतों का उचित रूप से पालन किया गया था। क्लियर दोस्तों तो उम्मीद करता हूं कि यह सेशन आपको कंप्लीटली राजराम मोहंडाय का सेशन अभी तक पूरा कप क्लियर होता चल रहा होगा कोई डाउट नहीं होगा थोड़ा सा जो है थोड़ी सी में चर्चा तो फिर से करना चाहूंगा क्योंकि आज कुछ जादा तो थोड़ी सी भावनाओं को भी समझे अगर कोई टीचर आप लोगों को इस तरह से पसीने बहा करके सिर्फ में अपनी बात नहीं कर रहा हूं दोस्तों यूटूब पर बहुत सारे टीचर पूरी इमानदारी से पढ़ाते हैं आप लोगों को लेकिन फिरी पढ़ाने के क और इसी कारण से जो मैं समझ पा रहा हूं इसी कारण से मैं बोल सकता हूं कि सभी टीचर सभी टीचर फिरी और कोस्ट क्लासेस क्यों प्रोवाइड नहीं करते हैं अन्यता यूटूब एक ऐसा प्लेटफार्म है जहां पर लगबग के इस टीचर आते और आ करके आपको फि सपोर्ट नहीं करते जब आप लोग प्राने वाले टीचर की ही रिस्पेक्ट नहीं करते जो आप क्योंकि देखिए चाहे आपसे पेमेंट ले या ना ले आपका सपोर्ट दोनों रूप से चाहिए अगर आपसे बिना पेमेंट लिए कोई टीचर पढ़ा रहा है ना तो उ YouTube उसको उतना कमा के देदेगा आपकी ज़रूती नहीं पड़ेगी लेकिन जब कोई टीचर निरास हो जाता है ना तो दोस्तों आपके इस्टडी वक्ती वहीं रुख जाईए थोड़ा मेहद देना सीखें कि लिए रे चलिए बाकी बाते पिस चाहिए होती रहेगी सिर्फ भ लेकिन जब आप लोग फूरीता से शूप तो हो जाते ना एक शूप तो जाला मुखी की तरह है तो थोड़ी प्रोल्लम होती है अरे जागरत रही है यारे एक्टिव रही है आप लोग के लिए कोई विक्तिया इतनी मेहद करके आ रहा है फिर यो कोस्ट क्लासेस प्रोवा यही कंडिशन बनी रही अगर इसी प्रकास से चलता रहा तो मैं गैरेंटी के साथ बोल सकता हूं दोस्तों यूटूब पर एक भी टीचर आपको एक इमानदार कोई एक भी इमानदार टीचर आपको फ्रियोप को सिक्चा नहीं देगा कोई भी नहीं देगा जिस तरह से आ पूरी उम्मीद से फ्री और कोस्ट फ्री एजुकेशन प्रोग्राम के रूप में मैंने इसको लॉंच किया था लेकिन कभी-कभी आप लोगों को देख करके आप लोगों के इस प्रकार के जो एग्णोर करने का तरीका है ना उसको देख करके मुझे कभी-कभी डर लगता है एसा ना हो कि भविश्य में इस प्रेटफर्म को पेट करना पड़े मुझे आज भी मेरे भावना वही है कि मैं आप लोगों को फिरियो कोस्ट ही पर आओं किसी से कोई चार्जस ना लूग लेकिन अगर आप लोगों का रवय यही बना रहा तो फिर शायद मुझे आगे अपने ही इन देसिजनों को चेंज करना पड़े कुछ चार्जबल बनाना पड़े इसलिए आर प्लीस मजबूर मत कीजिए तो आँ सपोर्ट करते रहिए कोई वेक्ति नहीं बोलता तो इसका मतलब यह नहीं है कि बस वो उसको खाने की आवश्यक्ता नहीं उसको पेसे की जावश्यक्ता नहीं होगी उसको घर चलाने के लिए बस आप लोगों पड़ा दिया खुश हो गया तो खुशी से पेट नहीं वरता दोस्त इना उसको भी कुछ जरूत पड़ती है तो मैं आप लोगों से यह नहीं बोलता कि आप लोग आर्थिक रूप से सपोर्ट कीजि और वो इमानदारी शायद आप लोगों को डिग रही होगी चले मिलेंगे नेक्स सेशन में दोस्तों तैंक यू इतना टाइम देने के लिए